देखिए, समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी का जो आपका अंतिम और निर्णायक चरण चल रहा है, अंतिम और निर्णायक चरण इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अब आप सभी लोग पूरी तरीके से युद्ध स्तर पे अपनी तैयारी के लिए लग जाइए और मैं आपके साथ अब आ चुका हूं। मैं आपके साथ एग्जाम तक रहूंगा, प्रीलिम्स एग्जाम तक रहूंगा, प्रीलिम्स के बाद मेंस में भी आपको मिलूंगा, ठीक है। मेरा उद्देश्य है कि जितने भी छात्र मुझसे जुड़े हैं आप प्रीलिम्स में अपना बेस्ट कर, करें, ठीक है। बेस्ट कैसे करेंगे, इसके लिए तीन चार टास्क मैं आपको देने वाला हूं। पहली चीज, अब आपको मैं वीकली टारगेट दूंगा, हर सप्ताह एक टारगेट दूंगा, ठीक है। और ये जो मैं टारगेट दूंगा, ये टारगेट मैं सब्जेक्ट वाइज टारगेट दूंगा, सब्जेक्ट वाइज, सब्जेक्ट वाइज हम टारगेट लेंगे। सब्जेक्ट वाइज में से दो चीजें लेकर चलेंगे, एक तो आपका जीएस का सब्जेक्ट रहेगा, जनरल स्टडी का, और दूसरा सब्जेक्ट आपका रहेगा हिंदी का। दोनों को लेकर चलेंगे। अब आपको पता है कि RO/ARO में केवल एक ही पेपर हो गया है और एक ही पेपर में दोनों चीजें आपकी साथ में आएंगी मिश्रित तौर पे, ठीक है। तो हम जो है क्या करने जा रहे हैं, subject wise weekly target start करने जा रहे हैं। एक सब एक सप्ताह में एक सब्जेक्ट जीएस का मिलेगा और हिंदी का एक टॉपिक मिलेगा। लगभग कोशिश रहेगी कि छह सप्ताह में आपके सिलेबस को आप समाप्त कर दें, ठीक है। पहली चीज ये। दूसरी चीज है करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स में आप सभी का सोर्स जो होना चाहिए, करंट अफेयर्स में आपको, आप लोग कोई ना कोई सोर्स पढ़ रहे होंगे, लेकिन अभी रिसेंटली एक तो पहली बात मेरी लाइव क्लास मॉर्निंग में मंडे से लेकर के सैटरडे तक, सप्ताह में छह दिन कंटिन्यूअस क्लास आपकी होने वाली है, मंडे से Saturday regular class, continuous class, live class आपकी होने वाली है। टाइम आप लोग नोट डाउन कर लीजिए, पांच पैंतालीस से क्लास सुबह मॉर्निंग में स्टार्ट हो जाएगी। डेढ़ साल का पूरा करंट अफेयर्स कंप्लीट कराऊंगा आप सभी का। अभी मैं करवा ही रहा हूं, केंद्रीय बजट भी पढ़ा रहा हूं, और ये जो बच्चे नहीं जुड़े हैं उनके लिए कह रहा हूं कि आप लोग करंट अफेयर्स की क्लास में आना चालू कर दीजिए। वीकली टारगेट हमारे मेंटरशिप बैच में आप सभी को मिलेगा, और ये इसके अलावा करंट अफेयर्स की क्लास ये आजाद ias academy के यूट्यूब चैनल पे होगी, और साथ में आपके मेंटरशिप बैच में ऐप में भी आपको क्लास मिलेगी। आप बाकी आजाद ias academy के चैनल पे आ जाइएगा, संडे ऑफ रहेगा, ठीक है। इसके बाद एक आपकी लाइव सेशन रहेगा, स्पेशल सेशन, एक हो सकता है, दो हो सकता है, तीन हो सकता है सप्ताह में, ये आप मेरे ऊपर छोड़ दीजिए। उस सेशन में मैं आप सभी को एग्जाम वाले दिन जाके क्या करना है, तीन चार चीजें होंगी इस सेशन में। ये एक विशेष सेशन रहेगा, शाम को छह बजे आपकी ये क्लास होगी। जैसे अगली क्लास आपकी ट्यूसडे को है, अगली क्लास आपकी ट्यूसडे को है, ट्यूसडे को आपका पड़ेगा पंद्रह पंद्रह अक्टूबर, पंद्रह अक्टूबर को आपकी क्लास पड़ेगी अगली। पंद्रह अक्टूबर को, पंद्रह अक्टूबर से एक तरीके से आप मान लीजिए व्यवस्थित तरीके से स्टार्ट कर रहे हैं। पंद्रह अक्टूबर से ही आपका जो है वीकली टारगेट स्टार्ट हो जाएगा। पंद्रह अक्टूबर को आपकी छह बजे क्लास होगी और उसके बाद सात बजे, छह सिक्स पी एम की बात कर रहा हूं, ठीक है, शाम वाली क्लास की बात हो रही है। करंट अफेयर्स की क्लास रेगुलर रहेगी, सुबह मॉर्निंग में है ये, जल्दी जगना पड़ेगा आपको अब मेरे साथ, ठीक है। और एक लाइव सेशन रहेगा जिसमें हम बहुत सारी टेक्निक सीखेंगे, कैसे पेपर के क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, RO/ARO का जो अभी पैटर्न फरवरी वाला पेपर हुआ है उसमें क्या-क्या चेंजेस हुए हैं, क्या-क्या बदलाव हुए हैं, उसको किस हिसाब से आप हैंडल करेंगे, ठीक है। तो ये तीन टास्क आपके लिए रहेंगे, वीकली टारगेट और साथ में एक टास्क हमारा हो गया मेंटरशिप क्लास। मेंटरशिप क्लास बहुत डायनेमिक क्लास है आप सभी की, जिसमें आपको मैं आप लोगों से बातचीत करूंगा, आपका टारगेट पूरा हो रहा है कि नहीं हो रहा है, आप में कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है, और यदि आपको कोई डाउट होता है उस डाउट को भी मैं क्लियर करके जाऊंगा, आपको पढ़ाई से जुड़ा हुआ डाउट है वो भी क्लियर करके जाऊंगा। बाकी आप सभी को एक टेलीग्राम ग्रुप दिया गया है, जितने बच्चे मेंटरशिप बैच में जुड़े हुए हैं टेलीग्राम की लिंक आपके कोर्स में ही मिल जाएगी। कोर्स में आप देखेंगे ऊपर लाइव रिकॉर्डेड और टेलीग्राम का सेगमेंट है, टेलीग्राम से आप अपने बैच में ज्वाइन हो जाइए। वहीं पर आपको मेंटरशिप की, आपका मेंटरशिप का जो क्लास होगा, वैसे आपकी क्लास ये फ्राइडे को होगी, फ्राइडे को शाम को सात बजे हमारा मेंटरशिप होगा। कोशिश करेंगे सात से आठ हम मेंटरशिप कंप्लीट कर लें, और आप सभी के जिसके जिसके क्वेश्चंस होंगे सबके क्वेश्चंस मैं यहाँ पे ले लूंगा, वन टू वन में बात करूंगा, एक एक बच्चे से डिस्कशन करूंगा। आपके बैच में मैंने पच्चीस लोग से ज्यादा बच्चे नहीं रखे हैं, मैक्सिमम पच्चीस लोगों का बैच ये रखा गया है। इससे ज्यादा जो होगा उसके लिए दूसरा बैच है, मतलब बैच वो अलग रहेगा, ताकि बच्चे ऐसा ना रहे कि फिर मैं सबका टाइम ना ले पाऊं। तो एक एक बच्चे को मैं डिस्कस करूंगा और हर एक बच्चे को बात करूंगा। ये चार टास्क हैं जिसमें वीकली टारगेट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये सेल्फ स्टडी के थ्रू आप करेंगे, सेल्फ स्टडी के थ्रू करेंगे। साथ ही आपको कुछ वीडियो क्लासेस भेजी जाएंगी, साथ ही आपको कुछ रिकॉर्डेड वीडियोस भेजे जाएंगे। देखो लाइव कौन कौन से, एक तो करंट का लाइव रहेगा मॉर्निंग में और एक लाइव सेशन आपका ये रहेगा, ठीक है। ये सप्ताह में एक दो तीन कितनी भी क्लास हो सकती है, कम से कम एक क्लास तो होगी ही होगी, जिसमें मैं टेक्निक्स बताऊंगा आपको, प्रैक्टिस सेट भी कराऊंगा आपको, यहाँ पे प्रैक्टिस सेट भी कराऊंगा आपको, चीजें बताऊंगा। तो ये आपको ध्यान रखना है। वीडियो में आपको जीएस की वीडियोस प्लस साथ में हिंदी की वीडियोस, आपको हिंदी और ये सब ट्यूसडे से मिलना चालू होगा। जीएस हिंदी दोनों आपको ट्यूसडे से मिलना चालू होगा, और साथ में आपको करंट अफेयर्स की क्लासेस, करंट अफेयर्स की क्लासेस ये भी आपको मिलेंगी बैच के अंदर। इतना सब कुछ मिलने वाला है मेंटरशिप बैच में। और ट्यूसडे से प्रॉपर। अब आप सभी को सोर्स क्या रखना है, सोर्स क्या रखना है, जो मैं वीकली टारगेट दूंगा। देखिए मैं चूंकि ये सब्जेक्ट वाइज देने वाला हूं, आप कोई ना कोई सोर्स पढ़ रहे हैं, मैं आपके सोर्स नहीं बदलना चाहता, लेकिन मैं कुछ मानक सोर्स आपको बता दूं। यदि आपके पास घटना चक्र है, घटना चक्र है, बहुत अच्छी बात है। अच्छा, घटना चक्र में पूर्वावलोकन, पूर्वावलोकन यदि आपके पास है घटना चक्र का केवल यूपीपीसीएस और RO/ARO का, एक एक केवल आता है जिसमें सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। एक तो पूर्वावलोकन ऐसा है जिसमें आठ वॉल्यूम है, है ना, आठ वॉल्यूम है, वो वाले की बात नहीं कर रहा हूं मैं। एक हिंदी का भी पूर्वावलोकन आता है, और देखो आरओ में हमें सिलेक्टेड टॉपिक पढ़ना है, हमें सारे नहीं पढ़ना है। एक RO/ARO का पीवाईक्यू आता है, लेकिन एक पूर्वावलोकन भी आता है इसका, ठीक है। अभी आप सभी को ये रिकॉर्डेड वीडियो मिल जाएगा, रिकॉर्डेड वीडियो में मैं आप सभी को ये दोनों बुकें दिखा रहा हूं। यदि आप ये दोनों किताबें ले लें तो और अच्छा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। घटना चक्र पहला सोर्स है आपका, ठीक है। घटना चक्र यदि अन्य कोई भी बुक पढ़ रहे हैं तो भी सोर्स के तौर पे रहेंगी आपके रिवीजन के लिए। दूसरा वाणी, वाणी भी आपका सोर्स रहेगा, परीक्षा वाणी भी आपका सोर्स रहेगा, आप परीक्षा वाणी को भी लेकर चलते हैं। और मैं उम्मीद कर रहा हूं अभी तक तो आपने बहुत कुछ पढ़ डाला होगा, ठीक है, अब आपको रिवीजन ही करना है। हिंदी में, हिंदी के लिए ये जीएस के लिए दोनों सोर्स हैं, और हिंदी में भी घटना चक्र की भी हिंदी आती है, हिंदी और जीएस दोनों के सोर्स हैं। घटना चक्र, घटना चक्र का हिंदी है, घटना चक्र का जीएस है। वाणी की हिंदी आती है और जीएस है वाणी का, ठीक है। और हिंदी में एक आपकी आदित्य पब्लिकेशन है, बस इनफ, आदित्य पब्लिकेशन है। क्या आप मेरे साथ अभी यहां पे पत्र लेखन वगैरह करेंगे? बिल्कुल नहीं करेंगे। पत्र लेखन मेंस, जब मेंस का बैच हम स्टार्ट करेंगे तब वहां पे पत्र लेखन में करवाऊंगा। अभी यहां पे पत्र लेखन करेंगे? बिल्कुल नहीं करेंगे। अभी यहां पे निबंध की बात करेंगे? बिल्कुल नहीं करेंगे। यहां पे हम शब्दावलियों की बात करेंगे? बिल्कुल नहीं करेंगे। यहां पे हम बात क्या करने वाले हैं? हम बात करने वाले हैं कि RO/ARO का ट्रेंड क्या है, RO/ARO में जीएस में कौन कौन सब्जेक्ट है, RO/ARO में हिंदी में कौन कौन से सब्जेक्ट हैं। आपको जो क्लासेस मिलने वाली है वही मिलने वाली है, और मैं सिलेक्टेड टॉपिक, सिलेक्टेड कंटेंट आपको प्रोवाइड कराने वाला हूं RO/ARO के लिए, ठीक है। करंट अफेयर्स में मैं गारंटी लेता हूं, जो बच्चा मेरी करंट अफेयर्स करके जाएगा आरओ का एक भी क्वेश्चन गलत नहीं करके आएगा, दावे के साथ कहता हूं। करंट अफेयर्स के लिए बस एक मैगजीन आप साथ में लेकर चलेंगे जो घटना चक्र की आई है अभी, ई दृष्टि, घटना चक्र की दृष्टि आई है ना, घटना चक्र दृष्टि, पूरा वार्षिकांक है, सितंबर 2024 तक अपडेटेड है, घटना चक्र दृष्टि। और मेरे इंटायर वीडियो, इंटायर वीडियो आपको बैच में भेजे जाएंगे, ठीक है, लेटेस्ट इंटायर वीडियो जितने भी हैं सब भेजे जाएंगे। जो घटना चक्र के वीडियो, जो आपको करंट अफेयर्स के वीडियोज भेजे जाएं, लगभग आपको 10 वीडियोज भेजूंगा, 10 के 10 वीडियो कर लेना, फिर मुझे बता देना कि करंट अफेयर्स में कोई दिक्कत है क्या। कोई दिक्कत नहीं होगी, रट जाएगा करंट अफेयर्स, याद करा दूंगा बजट के साथ, मैं यूपी का बजट भी करा दूंगा, आप टेंशन मत लो, ठीक है। मेरे साथ यदि जुड़े हो तो भरोसे के साथ और विश्वास के साथ आप लोग जुड़े हो, इसलिए ट्यूसडे से 15 अक्टूबर से तैयार हो जाना मेंटरशिप में। ये जो टास्क आपको मिलेंगे, कोई भी परिस्थिति हो, हर परिस्थिति में हम अपने टास्क पूरे करेंगे और हर सप्ताह में आपको फ्राइडे को मिलूंगा शाम को सात बजे, ठीक है। पंद्रह अक्टूबर को आपका पहला सेशन रख रहा हूं, फिर फ्राइडे को अगेन आपका सेशन है। हर फ्राइडे को शाम को मेंटरशिप का सेशन हमारा रहेगा और हर फ्राइडे को हम मेंटरशिप के सेशन में आप सभी से बातचीत करेंगे। मेरी कोशिश रहेगी मैं सारे बच्चों से बातचीत करूं, लेकिन कभी-कभी समय का भी अभाव रहेगा क्योंकि मेंटरशिप केवल एक घंटे का रहेगा, सात से आठ, सात से आठ, इसलिए बहुत फास्ट फॉरवर्ड। और हमें कोशिश करना है कि हम केवल, केवल और केवल, केवल पढ़ाई से जुड़ी हुई मुद्दों पे बात करें। हमारा पूरा फोकस केवल और केवल स्टडी को लेकर रहे। आप भी मेरे पास प्रॉब्लम जो लेकर के आए वो स्टडी रिलेटेड लेकर के आए। आप मेरा अधिकतम उपयोग तभी कर पाएंगे जब आप स्टडी रिलेटेड बातों पे ही मुझे फोकस रखेंगे, है ना। हमें इस एग्जाम को निकालना है। आप इस संकल्प के साथ मेरे साथ जुड़े हैं। मेरा काम है आपके अंदर एनर्जी बूस्टर का काम करना, आपको एक सही मार्गदर्शन करना। तो आपको मुझे एक सही दिशा आपको भी देनी है, ठीक है। बाकी मैं आपके हर एक तरीके की समस्या के साथ जुड़ा हूं, ठीक है। आपको कोई दिक्कत नहीं लेनी है, ठीक है। तो जनरल स्टडी में मैं आपके साथ हूं। मैं कुछ आपको इस बीच में master video भी प्रोवाइड कराऊंगा, वो यूट्यूब चैनल पे आएंगे, azad ias academy के यूट्यूब चैनल पे। और बाकी एक आपको, अ, जो है सोर्सेस को लेकर के ज्यादा कंफ्यूज नहीं होना। घटना चक्र आपका सोर्स है तो सही है, पूर्वावलोकन यदि आपने पढ़ा है तो बहुत अच्छी बात है। बाकी एक वीडियो आपको मिलेगा जिस वीडियो में मैं बुक बता रहा हूं, ये बुक आपको पढ़नी है। एक Uppcs 2024 करके पूर्वावलोकन आ चुका है, यदि आसपास कोई बुक डिपो है तो आप इसे ले सकते हैं। इसमें 106 वस्तुनिष्ठ परीक्षा प्रश्न पत्रों का अध्यायवार विभाजन है। मैं टेलीग्राम ग्रुप में इस बुक का भेज दूंगा आपको वो, ठीक है, फोटो भेज दूंगा खींच करके। और एक हिंदी का भी पूर्वावलोकन आ चुका है, इसमें सेलेक्टेड चैप्टर्स हैं, उन चैप्टर्स को ही आपको पढ़ना है। बाकी मैं जो आपको टारगेट दूंगा, जैसे मैंने आपको टारगेट दिया प्राचीन भारत का इतिहास, तो प्राचीन भारत का इतिहास आपके पास जो सोर्स है उस सोर्स से पढ़िए। आप वाणी से पढ़िए, आप घटना चक्र से पढ़िए, आप अन्य कोई भी किताब से पढ़िए, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, बस आप पढ़िए। मैं आपको स्टैंडर्ड, क्योंकि देखो सबकी अपनी अपनी किताबें, कुछ लोग नोट्स भी हैं, किसी के पास कोचिंग नोट्स हैं, आप कहीं से भी पढ़ो। बस मुद्दा है कि हमें एग्जाम से पहले पहले पूरा सिलेबस रिवाइज करना है, ठीक है, पूरे सिलेबस को पढ़ना है ताकि हम बेहतर जो है परफॉर्म कर सकें। और आप लोग भी इसी उद्देश्य से जुड़े हो कि आप एग्जाम में जाकर के बेस्ट कर पाओ, एग्जाम में जाके बहुत अच्छा कर पाओ, ठीक है। तो यही उद्देश्य आपका है, यही उद्देश्य मेरा है, और दोनों के उद्देश्य की पूर्ति के लिए हम दोनों मिल करके काम करेंगे, दोनों मिल करके वर्क करेंगे, ठीक है। तो आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है, मैं आपके साथ हूं। पंद्रह अक्टूबर से बहुत ज़बरदस्त तैयारी करने वाले हैं। घटना चक्र की बुक यदि नहीं हो आपके पास तो लेके रख लीजिएगा, हिंदी की और, आ, जो है जीएस की। वाणी की किताबें आपके पास है तो उन्हें रखिएगा, क्योंकि वाणी में अब कंटेंट बहुत ज़्यादा है। यदि आपने नोट्स बना रखे हैं तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है। तो जो भी सोर्स आपके पास होगा किसी भी सोर्स से आप पढ़ पाएंगे। मैं टारगेट वीडियोस में इसी तरीके से दूंगा, हर वीक का जितना टारगेट दूं उसको रिवाइज करिएगा, हिंदी का टारगेट भी साथ में इंक्लूड रहेगा। तो अगले वीक से आपको मजा आने वाला है, क्योंकि आपके पास प्रॉपर टास्क होंगे, टारगेट होंगे, ये आपके लिए जरूरी है। अभी क्या है देखो, अभी कुछ त्यौहार पड़ रहे हैं, जैसे दशहरा पड़ रहा है, वैसे भी आप नहीं पढ़ेंगे, फिर संडे पड़ रहा है, मंडे के बाद ट्यूसडे को आपको ट्यूसडे से मैं स्टार्ट कर दूंगा, ठीक है। और टारगेट जो आपका रहेगा इस वीक में तो कम दूंगा ताकि, क्योंकि समय ज़्यादा नहीं है, फिर अगले वीक से थोड़ा सा टारगेट का साइज बढ़ा देंगे। हम कोशिश करेंगे कि नवंबर और दिसंबर में 15 दिसंबर तक हम बिल्कुल कंप्लीट हो जाए, हमारा सिलेबस कंप्लीट हो जाए, हम पूरा रिवाइज कर जाए। जो आप पढ़ रहे हैं उसी को पढ़ते रहना है, बस अपने बहुत ज़्यादा कंटेंट नहीं रखना है, बहुत ज़्यादा एक्सेसिव चीज़ें नहीं पढ़ना, जो पढ़ रहे हैं उसको मल्टीपल टाइम पढ़ के जाना है, एक बार, दो बार, तीन बार। और वीडियो क्लासेस आपको सारी मिलेंगी, वीडियो क्लासेस में आपको जो भी दिक्कत हो आप देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए।